एनटीए ने आखिरकार अपनी ऑफिशियल स्टेटमेंट रिलीज कर दी है। जैसे कि मैंने आपको एक पिछली वीडियो में बताया था कि वाराणसी के एक सेंटर से एग्जाम लीक की एलिगेशंस उठ रही थी, पुलिस वहां इन्वॉल्व हुई, एनटीए ने री एग्जाम करवाने की बात की और कैंडिडेट्स ने वहां से वॉकआउट कर दिया था। अब फाइनली एनटीए ने अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट रिलीज कर दिया है जिसमें वो बता रहे हैं कि इस पर्टिकुलर सेंटर पे जहां पर आज इंग्लिश का एग्जाम री एग्जाम कंडक्ट होना था, इसका एग्जाम रद्द कर दिया गया है और इन सभी कैंडिडेट्स का re exam re re exam conduct होगा अब एक नई तिथि पर, नई डेट पर, जिसको एनटीए बहुत ही जल्दी नोटिफाई कर देगा। एक बार ऑफिशियल स्टेटमेंट देख लेते हैं। ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी अभी रिलीज की गई है। इन्होंने कहा है कि this is regarding the examination held at doctor Ghanshyam Singh college of education जो वाराणसी में था। यहाँ पर किसी तरीके के इश्यूज की वजह से यहाँ के एग्जाम को हम कैंसिल मान रहे हैं और इस सेंटर के सभी कैंडिडेट्स को अब एक नया टाइम और डेट अलॉट किया जाएगा जिस दिन इनका री री एग्जाम कंडक्ट होगा। ये एक अच्छी बात है कि एक डर जो हमारे मन में कहीं ना कहीं बना हुआ था कि क्या ये एक बड़ा मसला ना बन जाए या फिर फिर से ये एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी या बहुत बड़ा स्कैम ना निकल कर आए। थैंकफुली फ़िलहाल ऐसा कुछ होता नहीं दिख रहा है। उसी सेंटर के अब दो तीन और कैंडिडेट्स भी सामने आए हैं जो मैं पर्सनली जिनके साथ टच में थी और उन्होंने बताया है कि मैम कुछ इस तरीके की एक्टिविटीज़ हुई हैं, तो ऑलमोस्ट सभी सेम स्टोरी ही बता रहे हैं, तो हम एग्जैक्टली बता सकते हैं एग्जैक्टली कि हाँ वहाँ क्या हुआ था। सेंटर के पार्ट पे वहाँ पर दिक्कत दिख रही है और एनटीए ने अब कहा है कि री एग्जाम को वहाँ कंडक्ट करवाएंगे। लेकिन इसी के साथ साथ हमें विजिलेंट रहना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है ये देखना, ये समझना कि आखिरकार हम किस तरह से आगे बढ़ें और एनटीए को कितना ट्रस्ट अभी किया जा सकता है या नहीं, बिकॉज आज इस री एग्ज़ाम के साइकिल का पहला ही दिन था। तो अगर आप पहले ही दिन एक ट्रस्ट में एक लैक शो कर रहे हो, एक कमी शो कर रहे हो, तो वो चीज़ आने वाले एग्ज़ाम कैंडिडेट्स को, एग्ज़ाम गिवर्स को काफ़ी एंक्शियस कर सकती है और एंक्शियस कर भी रही है। इस वक्त हमारे जितने भी स्टूडेंट्स, जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ यूट्यूब से या हमारी एप्लीकेशन के माध्यम से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उन सभी के मन में एक ही सवाल है कि ये आज इंग्लिश के एग्जाम में जो हुआ है, क्या ये हमारे सेंटर्स में भी हो सकता है? मतलब 21 सितंबर से आपने एक साइकिल शुरू की है जिसको आप चार सितंबर, चार, इक्कीस अगस्त को आपने एक साइकिल शुरू की है जिसको आप 4 सितंबर को वाइंड अप करने वाले हो, क्या आप इतने एबल हो कि आप बिना किसी इशू, बिना किसी डिस्क्रिपेंसी के इस एग्जाम को कंडक्ट करवा सकते हो in an honest and senior sincere manner? ये डाउट, ये डर सभी कैंडिडेट्स के मन में है बिकॉज ये कैंडिडेट बहुत लंबा ट्रैवल करके एग्ज़ाम देने जाता है और जब वो उसको इस तरीके की बात एक बार नहीं बल्कि दो बार सुनने में मिलती है तो ये काफ़ी काफ़ी फ्रस्ट्रेटिंग और डिसअपॉइंटिंग हो सकता है, होता है। तो अच्छा पार्ट रहा है एनटीए ने थोड़ा आई थिंक uh, कुछ घंटे लगा दिए, लेकिन चलो ठीक है, एटलीस्ट ऑफिशियल स्टेटमेंट उन्होंने यहाँ रिलीज़ कर दिया है। बहुत ही जल्दी आपको आपके नए सेंटर्स और <clears throat> डेट्स अलॉट हो जाएंगे उन सभी कैंडिडेट्स को जो यहाँ एग्जाम दे रहे थे। एंड होपफुली इस बार आपको आपके सेंटर्स uh, घर से ज़्यादा दूर ना मिले, घर के आसपास ही मिले। That is something we can hope for. लेकिन साथ ही साथ मैं फिर भी बताना चाहूँगी, अगर आपके सेंटर पे कुछ और इशू नोट में आया था और वो चीज़ अभी तक अगर हाईलाइट नहीं हुई है तो इस चैनल के माध्यम से हम उसको हाईलाइट ज़रूर करना चाहेंगे। कमेंट सेक्शन में नीचे लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस आपके अपने सेंटर पर कैसा रहा। Thank you so much for watching this video. ऐसी और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे official YouTube channel UGC NET Adda247 को। Thank you.